Yes students, a very good evening to all of you. तो बेटा ईवीएस का जो टॉपिक आज हमने स्टार्ट किया है चैप्टर नंबर टू, इसका नाम है the plant fairy. तो फेरी हम किसे बोलते हैं? फेरी हम एक तरह से जो परी होती है, एंजल होती है, बहुत ब्यूटीफुल सुंदर सी, उसे हम फेरी बोलते हैं। तो the plant fairy chapter का नाम है। आप सभी ने इसकी रीडिंग की है, तो अभी मैं आपको इसे पढ़ के ट्रांसलेट करके बताती हूँ कि इस चैप्टर में क्या है। Okay, so let us start. Last Sunday we went to a garden in the neighbourhood. तो इसका क्या मतलब है कि लास्ट संडे यानी कि जो अभी संडे गया है, पिछला जो रविवार है, we went to a garden, हम एक गार्डन में गए थे। इन द नेबरहुड, नेबरहुड होता है पड़ोस, जो हमारे पास में ही हो। We played hide and seek, तो हमने वहाँ पे क्या खेला? हमने वहाँ पे हाइड एंड सीक खेला। ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है? हाइड एंड सीक को हिंदी में बोलते हैं छुपन छुपाई। तो हमने वहाँ पे छुपन छुपाई खेली एंड अंताक्षरी। I hope antakshari सबको पता होगी। अंताक्षरी एक गेम होती है जिसमें हम गाने गाते हैं, ठीक है। एक गाना जहाँ पे ख़त्म होगा उसी वर्ड से दूसरी टीम जो है वो गाना शुरू करेगी। We had a lot of fun, हमें वहाँ पे बहुत मज़ा आया। आफ्टर सम टाइम, थोड़ी देर बाद, दीदी सैड, दीदी ने बोला, let us play a new game today, आज हम एक नई गेम खेलते हैं। We had played this game in the camp last year, तो उन्होंने बताया कि हमने इस गेम को लास्ट ईयर कैंप में खेला था। I will become a plant fairy, तो जैसे हम खेलते हैं, हम बोलते हैं कि मैं ये बनूंगी, मैं मम्मा बनूंगी, मैं दीदी बनूंगी, मैं प्लांट बनूंगी। तो इसी तरह दीदी ने बोला कि मैं क्या बनूंगी, प्लांट फेरी बनूंगी, जो आप सबको क्या देगी, कुछ कुछ बातें बोलेगी, ऑर्डर्स देगी और सभी बच्चे उसको फॉलो करेंगे। The plant fairy will call out a name of something and you will have to touch it. तो गेम क्या है कि जो भी, जो भी इंसान, जो भी पर्सन plant fairy बनेगा, जैसे अभी दीदी जो है आप फोटो में देख सकते हो, अभी ये plant fairy बनी है, तो ये जिस चीज़ का भी नाम लेंगी उसको बच्चे, बाकी सारे बच्चे जाके क्या करेंगे, टच करेंगे। The game begin, तो गेम जो थी वो शुरू हो गई, खेल शुरू हो गया। Didi said the plant fairy ask you to touch a plant. अब दीदी क्या बनी थी, दीदी plant fairy बनी थी। तो दीदी ने बोला कि plant fairy आपको बोल रही है कि आप किसी प्लांट को टच करो, आप किसी प्लांट को जाके टच करो। तो जो सभी बच्चे थे, आप फोटो में देख सकते हैं कि वो जाके किसी किसी पेड़ को टच कर रहे हैं, ठीक है। ये एक बच्ची है, इसका नाम है अम्मू। अम्मू ने मैरीगोल्ड प्लांट को टच किया है। ये है दयाराम, दयाराम ने एक नीम के पेड़ को पकड़ा है।
और ये कौन है? मिशेल। मिशेल ने एक मेहंदी की जो छोटी छोटी झाड़ियाँ हैं, बुशेस हैं, उनको पकड़ा है। शबनम ने जैस्मीन का जो प्लांट है, जैस्मीन फ्लावर का प्लांट है, उसे पकड़ा है। तो सभी बच्चे जो हैं अलग अलग जगह पे जाके एक प्लांट को टच कर रहे हैं। उसके बाद at once all the children ran towards the plant. उसके बाद क्या हुआ, सभी बच्चे किसी किसी पेड़ की तरफ भाग गए। जैसे मैं बोलूँ कि रेड, तो सभी बच्चे रेड कलर को टच करेंगे। जो भी रेड कलर का कोई कपड़ा होगा, कोई गेम होगी, कोई बॉल होगी, कोई साइकिल होगी, ठीक है। तो अभी दीदी ने बोला कि प्लांट, प्लांट को क्या करना है, टच करना है। तो सभी बच्चों को जो जो पेड़ वहाँ पे दिखाई दिया वो सभी वहाँ पे भाग गए। उसके बाद move on to page number next eleven. This is our page number eleven. इस पे क्या है, Didi said very good, everyone has touched a plant, but have you noticed that all the plants are different from each other. अब दीदी ने बोला कि शाबाश बच्चों, आप सभी ने प्लांट को टच कर लिया, लेकिन क्या आपने नोटिस किया कि जिस जिस प्लांट को आपने टच किया है वो सारे क्या हैं, डिफरेंट हैं, एक जैसे नहीं हैं वो। जैसे कि आप फोटो में देख सकते हो, शबनम ने एक जैस्मीन प्लांट को टच किया है, मिशेल ने एक मेहंदी की जो बुश है उसे टच किया है, दयाराम ने एक नीम के पेड़ को पकड़ा है और अमू ने एक मैरीगोल्ड यानी कि गेंदे के फूल को पकड़ा है। तो इन सब के जो प्लांट्स हैं वो अलग-अलग हैं। तो दीदी ने बोला कि क्या आपने नोटिस किया कि ये सारे प्लांट्स आपस में डिफरेंट हैं। Can you name the plant on which Didi was sitting. और दीदी को ध्यान से देखो, दीदी भी किसी प्लांट पे बैठी है, छोटे-छोटे, ये देखो ये क्या है, इसे हम क्या बोलते हैं, घास बोलते हैं, यानी कि ग्रास बोलते हैं, ग्रीन ग्रास। तो दीदी ने बोला कि जिस पेड़ पे मैं बैठी हूँ क्या तुम उसका नाम बता सकते हो। तो हमें पता है कि दीदी किस पे बैठी है, दीदी ग्रीन ग्रास पे बैठी है। नेक्स्ट लाइन है द गेम स्टार्टेड अगेन. तो जो गेम है वो दोबारा से शुरू हो गई। The plant fairy now said, अब plant fairy ने क्या बोला, touch a tree which has either a thick or a thin trunk. तो ट्रंक क्या होती है बेटा, ये जैसे आप पेड़ देख रहे हो फोटो में, जो किसी पेड़ का नीचे से रूट्स के बाद जो मोटा सा जो ये तना होता है इसे हम ट्रंक बोलते हैं, ठीक है। तो इन्होंने, इन तीनों ने इस पेड़ को पकड़ा और इसने इस पेड़ को पकड़ा, क्योंकि दीदी ने क्या बोला था, plant fairy ने क्या बोला था कि क्या आप किसी ऐसे प्लांट को टच कर सकते हो जिसकी जो ट्रंक हो वो या तो थिक हो, थिक मैंने मोटी हो, और थिन मैंने पतली हो। तो किसी ऐसी ट्रंक को आपने टच करना है जो या तो मोटी हो या पतली। तो इनमें से मिशेल ने पतली ट्रंक वाले पेड़ को पकड़ा और अमू, शबनम और दयाराम ने मोटी ट्रंक वाले पेड़ को टच किया।
The children ran again to touch the trees with thick और थिन ट्रंक्स तो बच्चे फिर से भाग गए। उन्होंने मोटे तने वाला पेड़ जो उनको सामने दिखाई दिया, उसको पकड़ लिया कुछ बच्चों ने और कुछ बच्चों ने पतली ट्रंक वाले को पकड़ लिया। Have you seen a tree with a trunk as thick as the one shown in the picture तो अभी वो बोल रहे हैं कि क्या आपने कोई ऐसा पेड़ देखा है ऐसा जिसकी क्या हो, ट्रंक थिक हो मतलब इतनी मोटी हो जितनी इस पेड़ में, इस पिक्चर में दिखाई गई है। तो हाँ बिल्कुल, हमने ऐसे बहुत सारे पेड़ देखे हैं, जैसे कि आम का पेड़, पीपल का पेड़, बरगद का पेड़ तो उनके जो ट्रंक होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा थिक होते हैं। Next Michel found the game very interesting. अब मिशेल को ये गेम क्या लगी? बहुत ही मज़ेदार लगी, बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी। ही थॉट, उसने सोचा, how lucky the fairy was. तो उसे लगा कि फेरी हम सबको ऑर्डर्स दे रही है। कभी वो बोल रही है किसी प्लांट को टच करो, कभी वो बोल रही है मोटी ट्रंक वाले प्लांट्स को टच करो, तो फेरी कितनी लकी है। She could order everyone around, वो सबको जो भी उसके आसपास हैं उनको ऑर्डर्स दे सकती हैं। Now I want to be the plant fairy. तो मिशेल ने बोला कि इस बार PLANT FAIRY मैं बनूंगा। Okay. The children laughed aloud. तो बच्चे बहुत ज़ोर से हंसे और बच्चों ने बोला अ बॉय फेरी। तो बच्चे इतना हैरान हो गए कि लड़का कैसे परी बनेगा, लड़का फेरी कैसे बन सकता है। They were now ready to take orders from the new plant fairy. तो उन्होंने बोला कि अब हम नया PLANT FAIRY जो बना है मिशेल, उससे ऑर्डर्स लेंगे। ठीक है, वो हमें ऑर्डर देगा और हम उन ऑर्डर्स को फॉलो करेंगे, मानेंगे। तो दीदी के बाद अब कौन बना है PLANT FAIRY? Michel बना है। मिशेल सैड, मिशेल ने बोला, get me some leaves quickly, मेरे पास जल्दी से कुछ पत्ते लेकर आओ। But remember you are not to pluck the leaves from the plants, said Didi. लेकिन दीदी ने बीच में बोला कि आप पत्ते तो ले आओ, सभी बच्चों को मिशेल ने बोला है कि मेरे पास कुछ पत्ते लेकर आओ, लेकिन दीदी ने बोला कि आपको याद रहे कि आपने पत्तों को प्लांट से तोड़ के नहीं लाना है। कोई भी बच्चा पत्तों को नहीं तोड़ेगा, जो नीचे गिरे हुए पत्ते हैं सिर्फ वही लेके आने हैं। The children ran to collect the leaves which were lying on the ground. तो ज़मीन पे जो भी पत्ते गिरे हुए थे बच्चे उनको उठा के कलेक्ट करने लगे, इकट्ठा करने लगे और इकट्ठा करने के लिए भागने लगे। नेक्स्ट पेज है, तो जब वो पत्ते लेके आए, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं वो इस तरह के पत्ते लेके आए हैं। ये different different types of leaves हैं हमारे पास। कोई ब्राउन लीव है, कोई इस तरह का है, कोई गोल है, कोई पर्पल कलर का है, कोई पिंक और ग्रीन है, कोई यहाँ पे ब्रिक रेड मेहरून है और कोई ग्रीन है। Dayaram said, I did not know that were that there were so many types of leaves. तो दयाराम ने बोला कि मुझे नहीं पता था कि यहाँ इतनी तरह के पत्ते होंगे।
Look some are round तो राउंड क्या होता है? गोल। उसने बोला कि देखो, जो पत्ते हम लाए हैं, उनमें से कुछ पत्ते क्या हैं? राउंड हैं, यानी कि गोल हैं। सम आर लॉन्ग तो कुछ ऐसे लंबे पत्ते हैं। एंड सम आर ट्रायंगुलर तो कुछ ट्रायंगल शेप में भी बने हुए हैं। Ammu said there are of so many different colours as well तो अम्मू ने बोला कि इनकी सिर्फ शेप अलग अलग नहीं है, बल्कि इनके कलर्स भी अलग अलग हैं। जैसे कि कोई गोल है, कोई लंबा है, कोई ट्रायंगुलर है, इसी तरह से जो इनके कलर्स हैं वो भी डिफरेंट डिफरेंट हैं। कोई पत्ता जो है वो ब्राउन कलर का है, कोई पर्पल कलर का है, कोई वॉयलेट है, कोई डबल शेड है जिसमें दो दो रंग हैं और कोई ग्रीन है। Some are light green, some are dark green, कुछ हल्के हरे रंग के हैं, कुछ गहरे हरे रंग के हैं। Some are even yellow, red and purple, कुछ येलो भी हैं, कुछ पर्पल भी हैं और कुछ रेड भी हैं। There is one which is green but has white patches on it और एक ऐसा पत्ता भी है हरे रंग का, ये देख सकते हैं आप, जिसमें वाइट कलर के छोटे छोटे पैचेस भी हैं, ठीक है, निशान भी हैं। Look even the margins of these leaves are different from each other. Margins क्या होते हैं? जो उनके ऊपर डिज़ाइंस बने होते हैं, ठीक है, अलग अलग पैटर्न्स बने होते हैं। तो उन्होंने बोला कि इनके कलर भी अलग हैं, शेप भी अलग है और इनके मार्जिन्स भी अलग अलग हैं। सम हैव स्ट्रेट मार्जिन्स, कईयों के जो मार्जिन हैं वो बिल्कुल स्ट्रेट हैं और कईयों के जैसे कि इधर उधर जा रहे हैं, अनइवन हैं, बराबर भी नहीं हैं, ठीक है। Some of these margins even look like a saw said Shabnam. तो इनमें से कई मार्जिन्स ऐसे लगते हैं सॉ जैसे। Ammu and Shabnam shouted together, तो अम्मू और शबनम आपस में ज़ोर से बोले, we also want to be the plant fairy. तो अभी उन्हें plant FAIRY देखा उन्होंने कि बहुत मज़ा आता है, जो भी plant FAIRY बनता है वो सबको ऑर्डर्स देता है। तो उन्होंने बोला कि इस बार जो plant FAIRY है वो हम बनेंगे। किसने बोला? अम्मू एंड शबनम ने। तो अम्मू एंड शबनम ने बोला कि इस बार की जो plant FAIRY है वो हम दोनों बनेंगे। Didi said not today, maybe next Sunday. तो दीदी ने अब बोला कि अभी नहीं, अभी हम नेक्स्ट टाइम ये गेम कब कंटिन्यू करेंगे, मे बी नेक्स्ट संडे करेंगे, अगले रविवार को करेंगे। It is time to go to home now. अभी कहाँ जाने का टाइम है? अभी घर जाने का टाइम है। जैसे हम बहुत खेल लेते हैं फिर हमारी मम्मा बोलती हैं कि अभी घर चलो, अभी हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। तो उसी तरह दीदी ने बोला कि अब हम ये गेम कब कंटिन्यू करेंगे, मे बी नेक्स्ट संडे करेंगे, अभी it is time to go home.
On the way back Didi recited a poem for everyone. तो जब सभी वापस आ रहे थे, जिस गार्डन में वो गए थे, गार्डन से जब वो वापस घर की तरफ आ रहे थे, तो रास्ते में आते हुए दीदी ने उनको एक पोएम की रिसाइटेशन करवाई। ठीक है, तो आपकी बुक में पेज नंबर थर्टीन के ऊपर ये पोएम दी गई है, लीव्स, इसका नाम है लीव्स। तो ये पोएम जो थी दीदी ने आते टाइम उनको सुनाई। ठीक है, you have to read this poem by tomorrow. तो आज मैंने आपको इस चैप्टर को पढ़ के बताया है कि इस पूरे चैप्टर में क्या है, इसकी स्टोरी क्या है। आज आपने इसकी रीडिंग कर ली थी और अभी ट्रांसलेट करके मैंने आपको बता दिया कि इसकी स्टोरी क्या है। सो बेटा this is your chapter number two, the plant fairy. I hope कि आप सभी को इसकी स्टोरी समझ में आ गई होगी। Thank you class and have a nice day to all of you.